ओ सखी धड़के मेरा दिल, ला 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 ला, तार पे जीवन।
नाइनटीन फिफ्टी से सिक्सटी के दशक के बीच क्या हुआ इंडियन सिनेमा में, क्यों the savage princess को एक माइलस्टोन कहा जाता है, इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहें हमारे साथ। नाइनटीन फिफ्टी से सिक्सटी के दशक को इंडियन सिनेमा का गोल्डन एरा कहा जाता है। जी हाँ, इस दरमियान जितनी भी पिक्चर्स रिलीज हुई उन्होंने ना सिर्फ इंडियन ऑडियंस का दिल जीता बल्कि वर्ल्ड वाइड छाई रही। आज हम एक ऐसी ही फिल्म के बारे में बात करेंगे जिससे ये ट्रेंड शुरू हुआ था। जी हाँ, नाइनटीन फिफ्टी टू में रिलीज हुई आन, जिसे फॉरेन में the savage princess के नाम से रिलीज किया गया, उस टाइम की the highest grosser movie बनी थी। इस फिल्म को अट्ठाईस कंट्रीज में रिलीज किया गया, वो भी अलग-अलग सबटाइटल्स के साथ। आपको बता दूं इसमें बड़े देश भी शामिल थे जैसे कि United States, United Kingdom, France. इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं आप कि the savage princess कितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई थी। इसके बाद फिल्मों के बजट में बढ़ोतरी तो हुई ही, साथ ही फिल्मिंग इक्विपमेंट भी एडवांस हो गए। Foreign audience Indian film makers को अप्रिशिएट करने लगे और उनके काम की भी काफी सराहना हुई। एक्टर एक्ट्रेसेस की सैलरी को भी बढ़ा दिया गया। सैवेज प्रिंसेस में लीड रोल में नजर आए हैं Dilip Kumar, Premnath, मुराद, Nimmi एवं अन्य कलाकार। दोस्तों, इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था Mehboob Khan ने और Mehboob Khan ने ही इसे डायरेक्ट भी किया था। फिल्म एक रॉयल फैमिली की कहानी है जिसमें महाराज, उसका भाई शमशेर सिंह और उसकी बहन राजश्री होते हैं। Dilip Kumar ने इस मूवी में एक गांव के लड़के का किरदार निभाया है और उनका नाम होता है जय तिलक। फिल्म की कहानी कुछ यूं शुरू होती है कि गांव में एक प्रतियोगिता रखी जाती है जिसमें प्रिंसेस राजश्री के घोड़े को काबू करना होता है और जय तिलक ये प्रतियोगिता जीत जाते हैं। इसके बाद शमशेर सिंह उनको वन एंड वन चैलेंज करते हैं फाइट के लिए और शमशेर सिंह को भी वो हरा देते हैं, जिसके बाद गांव में शमशेर सिंह का बेहद मजाक बनता है। इसी बीच जय तिलक को हो जाता है राजश्री से प्यार। जी हाँ, इसके बाद फिल्म की कहानी कुछ यूं आगे बढ़ती है कि एक तरफ जहां शमशेर सिंह पहले से ही चिढ़ा हुआ होता है जय तिलक से, तो वहीं उसके पिता ये अनाउंस कर देते हैं कि उनकी गद्दी का मालिक शमशेर सिंह नहीं बनेगा, क्योंकि वो चाहते हैं कि उनका जो पूरा राज्य है वो जनतंत्र के हाथ में जाए।
शमशेर सिंह इस बात से इतना आग बबूला हो जाता है कि वो अपने ही पिता को मारने की साजिश रचता है, लेकिन उसकी ये साजिश हो जाती है नाकामयाब। फिर उसकी मुलाकात होती है गांव की एक लड़की मंगला से, और मंगला जो है वो जय तिलक की बचपन की दोस्त होती है। मंगला अपने दोस्त जय तिलक को सीक्रेटली पसंद भी करती है, लेकिन उससे कभी कन्फेस नहीं कर पाती। और शमशेर सिंह मंगला के किडनैपिंग की साजिश रचता है और उसे बंदी बनाना चाहता है, लेकिन इससे पहले ही मंगला जहर खाकर अपनी जान दे देती है। जय तिलक को जब इस बात का पता चलता है तो वो शमशेर सिंह को मौत के घाट उतार देता है। फिर राजश्री जय तिलक से बदला लेने के लिए पूरे गांव पर अटैक करने का प्लान बनाती है। यहाँ कहानी में आता है एक ट्विस्ट। जय तिलक कर लेता है राजश्री की किडनैपिंग और उसके बाद धीरे धीरे राजश्री को भी जय तिलक से प्यार होने लगता है। फिल्म की कहानी कैसे आगे बढ़ती है ये ऑडियंस के लिए देखना बेहद इंटरेस्टिंग साबित हुआ था। दोस्तों, the savage princess जब रिलीज हुई थी तो बॉक्स ऑफिस पर तो कमाल धमाल मचाया था ही, इसके साथ ही ये मूवी बनी थी ट्रेंड सेटर। जी हाँ, ये पहली ऐसी मूवी बनी थी जिसे अट्ठाईस देशों में रिलीज किया गया था। नाइनटीन फिफ्टी टू की हाईएस्ट डोमेस्टिक ग्रॉसिंग फिल्म बनी थी the savage princess. आपको बता दूं, Japan में ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसे रिलीज किया गया और ओवरऑल ऑडियंस ने इस फिल्म को काफी पसंद भी किया था, जिसके बाद उस देश में भी ये प्रॉफिटेबल साबित हुई थी। स्टोरी लाइन के अलावा the savage princess की अगर किसी चीज को सबसे ज्यादा अप्रिशिएट किया गया है तो वो है इसकी म्यूजिक। नौशाद ने इसके म्यूजिक को क्रिएट किया था जिसे ऑडियंस ने बेहद पसंद किया। दोस्तों, भारतीय सिनेमा के लिए the savage princess किसी वरदान से कम नहीं था। जी हाँ, इस फिल्म ने ना सिर्फ इंडियन ऑडियंस का दिल जीता बल्कि वर्ल्ड वाइड छाई रही और शायद इसी वजह से फिल्म बनी थी उस वक्त की ब्लॉकबस्टर। फिलहाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मुझे यानी अपर्णा वत्स को दीजिए इजाजत। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल बॉलीग्रेड स्टूडियोज को भी सब्सक्राइब करें ताकि बॉलीवुड की दुनिया से जुड़ी सारी खबरें आप तक सबसे पहले पहुंचे। Till then, stay happy and stay connected.